नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत करता हूं आपका बद्रा क्लासेस ट्यूटोरियल में। स्टूडेंट्स, आज जो अपने टॉपिक स्टडी करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहां से अक्सर क्वेश्चन आता है अम्ल, क्षार और लवण। जिनको अम्ल है अपने उनको एसिड, बेस और साल्ट के रिगार्डिंग जानते हैं। क्या होता है, क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, आपको सबसे पहले बता देता हूं कि अम्ल यानी कि जो अपने वर्ड जो माइंड में आएगा, अम्ल जो होते हैं स्टूडेंट ये स्वाद में आपके खट्टे होते हैं। क्या होते हैं स्टूडेंट्स? स्वाद में आपके खट्टे होते हैं। और अगर ये, ये है GENERAL पहचान कि आम आदमी इसको किस तरीके से पहचानता है। अम्ल की दूसरी पहचान अगर हम देखना चाहें तो आपको याद रखना है अनिल कपूर। यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो याद रखना है वो अनिल को याद रखना है। ऐसे अपने पास आ जाएगा अम्ल और नी से आ जाएगा स्टूडेंट्स नीले लिटमस पत्थर को, नीले लिटमस पत्थर को ले से क्या आ जाएगा, क्या कर देते हैं, ये लाल कर देते हैं। ये अम्ल की पहली पहचान है। और यहाँ पे छोटा सा बता देता हूँ, क्षार जो आएगा वो उल्टा काम करते हैं स्टूडेंट्स, वो लाल लिटमस को पत्थर को क्या कर देते हैं स्टूडेंट्स, वो नीला कर देते हैं। समझ आ गया ये वाली चीज़ें। अब अपने पास और क्या पॉइंट आते हैं, ये तो मैंने बताया अम्ल की एक GENERAL पहचान, पहचान है कि स्वाद में खट्टे होते हैं, नीले लिटमस पत्थर को लाल कर देते हैं, अनिल अपने माइंड में स्टे करेगा। उसके अलावा क्या नेचर रहती है, तो आपको ध्यान रखना है अम्ल जो है ना ये धातुओं से क्रिया करके, किससे, धातुओं से क्रिया करके हाइड्रोजन आयन देते हैं। क्या देते हैं, हाइड्रोजन आयन देते हैं। अब आपके माइंड में ये ध्यान रख लेना है, हाइड्रोजन आयन ही स्टूडेंट इसकी अम्लता को बताता है। सबसे स्ट्रॉन्ग अम्ल कौन सा है, हाइड्रोजन क्लोराइड। देखो H जहां आ गया ना, समझ आओ ये उस चीज को बताएगा, और अगर H बिल्कुल अकेला है तो इसकी स्ट्रॉन्गता को बताएगा। अगर अपने यहाँ पे करेंगे तो ये हो जाएगा, तोड़ेंगे H plus और Cl के ऊपर आ जाएगा माइनस। ये स्टूडेंट हाइड्रोजन आयन का त्यागना ही, यानी कि जो, जो देते हैं त्यागना ही करने हैं, ये स्टूडेंट इसकी क्या कहलाएगा, यानी कि अम्ल। इससे पता लगेगा कि ये जो HCl है ये एक स्ट्रॉन्ग अम्ल के वे में है। अब अपने से पेपर में क्या पूछा जाता है, सबसे स्ट्रॉन्ग अम्ल ये हो जाएगा। इसके बाद यानी कि अगर अम्लता का क्रम पूछा जाए, स्ट्रॉन्गता, सबसे पहले HCl, दूसरे नंबर पे आप ध्यान रखोगे HNO3, तीसरे नंबर पे अपने ध्यान रखेंगे H2SO4, ये सबसे स्ट्रॉन्ग आते हैं। इसके अलावा दुर्बल की बात आ जाती है तो आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, नहीं तो ये पता नहीं लगेगा कि अम्ल और क्षार में नॉर्मली देखोगे एच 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 ये आएगा, ओ एच अगर आ जाता है ना, ये स्टूडेंट पहचान है क्षार की। परंतु स्टूडेंट कुछ एक एग्जांपल अपवाद मान लो या आपको याद करने होंगे, जैसे C S three C O O H, ये स्टूडेंट क्षार नहीं है, ये क्या है, अम्ल है आपका। ऐसे ही अगर अपने लेके चले H two C O three, ये भी क्या है आपका, अम्ल है। ऐसे ही अगर अपने बात करके चले एच सी एन, ये भी क्या है आपका स्टूडेंट्स, अम्ल है। ऐसे ही अगर अपने बात करके चले एच टू एस, ये भी आपका क्या है, अम्ल है स्टूडेंट्स। समझ आइए वाली बात। बट अगर अपने पास पेपर में क्वेश्चन आएगा वो यही पूछेगा स्ट्रॉन्ग कौन सा है, आपको ध्यान रखना है एच सी एल।
स्ट्रॉन्गता का क्रम क्या आएगा? एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। फिर ये दुर्बल रह जाते हैं अपने पास, ये क्या है? प्रबल अम्ल, और ये क्या आ जाते हैं स्टूडेंट अपने पास? दुर्बल अम्ल, ठीक है। अब आपको ना अम्ल और क्षार का एक पीएच, अ, टेबल भी याद करना होता है। इसी के साथ मैंने एक वीडियो और अपलोड किया हुआ है, पीएच क्या होते हैं, पीएच की खोज किसने की, क्या मतलब होता है 7.4 का, क्या मतलब होता है 6 का। बहुत केवल 3 से 4 मिनट का वीडियो होगा और आपको समझ आ जाएगा। स्टूडेंट लाइक करना मत भूलिए, देखते देखते इसे लाइक कर दीजिएगा, नीचे लाइक का बटन आपको नजर आ रहा होगा स्टूडेंट्स, उसे जरूर लाइक कर दीजिएगा। अम्ल के बारे में आपको बेसिक सी बात पता लगी कि मेनली अम्ल क्या होते हैं। अब मैं आपको कुछ अम्ल के और एग्जाम्पल देता हूं जो पेपर में आपसे पूछे जाते हैं। जैसे स्टूडेंट नींबू है, खट्टा आता है ना नींबू के अंदर। अब खट्टापन किसके कारण आता है, क्वेश्चन आता है, तो आपको ध्यान रखना है सिट्रिक अम्ल के कारण। किसके कारण? सिट्रिक। मेरे को पहले कवर करवाने दो, फिर मैं आपको याद भी करवा दूंगा स्टूडेंट्स। उसके बाद इमली की बात करते हैं। इमली भी खट्टापन होता है, वो होता है टार्टरिक के कारण। किसके कारण? टार्टरिक अम्ल के कारण। ये क्वेश्चन सीधा आता है कि इमली के अंदर खट्टापन किसके कारण आएगा। दही है, दही भी खट्टी होती है, किसके कारण होती है? वो लैक्टिक अम्ल के कारण, लैक्टिक अम्ल के कारण। देन उसके बाद आ जाता है सिरका, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिरका। सिरके के अंदर स्टूडेंट आपको ध्यान रखना है एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। और इसके बाद अगर अपने अगर आमाशय की बात करते हैं, हमारे पेट की बात करते हैं, स्टमक की बात करते हैं, आमाशय, इसके अंदर क्या रहता है? एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये वो मैंने आपको पांच बताए हैं जो रैंडम वे के अंदर स्टूडेंट आपसे पूछे जाते हैं। स्टूडेंट्स समझ आ गई ये वाली चीज जो आपसे जनरली पूछे जाते हैं वो मैंने आपको क्लिक कर दिए। नींबू के अंदर क्या चीज आपके रहता है? ट्रिक। आपको ध्यान रखना है नींबू के ऊपर क्या बनाई है अपनों ने? ट्रिक बनाई है। सर मैंने नींबू के ऊपर क्या बनाई है? ट्रिक। नींबू के ऊपर क्या बनाई है? ट्रिक। नींबू पे ट्रिक से अपने माइंड में क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स? सिट्रिक। इमली, इमली के रिगार्डिंग क्या आ जाएगा आपका? टार्ट्रिक। क्या आ जाएगा? टार्ट्रिक, यानी कि आपको इसको माइंड के अंदर स्टे करना होगा। दही, तो दही के रिगार्डिंग स्टूडेंट्स आपको ध्यान रखना, ये तो वैसे नॉर्मली कॉमन सा रहता है आपका लैक्टिक अम्ल। मेरे सिर में और सिर में दर्द है और मेरे क्या बन रही है? एसिडिटी बन रही है, तो सिर का और एसिडिटी से एसिटिक अपने माइंड में आ जाएगा। और पेट में तो आप कहते हो ना तेजाब बनता है, तो तेजाब आपको ध्यान रखना है जो स्ट्रॉन्ग रहता है वो आपका कौन सा रहता है? आपका एच सी एल आपका तेजाब रहता है। अब ये तो मैंने आपको बता दिया स्टूडेंट्स अम्ल के बारे में। अब अपने बात करते हैं स्टूडेंट्स क्षार के बारे में, फिर मैं आपको कुछ मिसलेनियस भी बताऊंगा। क्षार जो होते हैं ये स्वाद में क्या होते हैं स्टूडेंट्स आपके? कड़वे होते हैं, स्वाद में कड़वे होते हैं। एक बात आपको ध्यान होगी, जो हमारी ग्रीवा होती है, जीभ होती है, ये जीभ की अगर मैं अगर आपको बात बताऊं, जीभ की बात बताएं, जीभ के जो आगे वाला पार्ट है ना, ये वाला पॉइंट, ये स्टूडेंट अपने को मीठे का एहसास देता है, पीछे वाला कड़वे का।
और साइडें जो होती हैं, ये वाली जो होती हैं, ये किसका एहसास देते हैं अपने को? खट्टे का। याद रखना स्टूडेंट, ये वाला भी बहुत अच्छा पॉइंट मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर किया है। क्षार हैं, ये क्या होते हैं स्टूडेंट, स्वाद में आपके क्या रहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखना है, कड़वे होते हैं, या इसको अपने ये भी कह सकते हैं कसेले से रहते हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा अगर अपने बात करके चलें तो ये क्या करते हैं, मैंने अभी आपको बताया था, लाल लिटमस को क्या कर देते हैं स्टूडेंट्स, पत्थर को नीला करते हैं, लाल लिटमस पत्थर को नीला कर देते हैं। इसके अलावा क्षार की क्या खास बात रहती है, तो ये ध्यान रखना कि ये ना स्पर्श करने पर, इनको अगर आप टच करोगे ना, स्पर्श करोगे, स्पर्श करने पर ये साबुन के जैसे चिकने होते हैं, साबुन के जैसे चिकने होते हैं, साबुन के जैसे चिकने होते हैं। जैसे आपने आरा रोड देखा है ना, लगभग उसी तरीके का ये वाला आएगा। तो इसके अंदर अपने को साबुन वर्ड आते हैं ना, आपके माइंड में कुछ पॉइंट आ जाने चाहिए कि लगभग जो साबुन वाले एग्जाम्पल रहते हैं वो इसके अंदर आएंगे। FOR एग्जाम्पल अगर अपने लेके चलें, खाने का जो सोडा होता है, खाने का जो सोडा होता है N A H C O three, आपको पता है खाने का सोडे को अपने बोलते हैं बेकिंग पाउडर भी, बेकिंग पाउडर, इसी को ही अपने क्या बोल देते हैं, मीठा सोडा। आपको पता है कि जो बंदा खाने का सोडा खा लेता है, मीठा सोडा खा लेता है, वो क्या करता है, अगर ज़्यादा खा लिया तो दस्त लग जाते हैं, नाचता है। वो क्या करता है, नाचता है। तो नाच अपने माइंड में सेट, एन ए एच नाच, ये याद करने के लिए मैंने आपके माइंड में स्टे करवा दिया। इसके बाद अगर अपने दूसरे ले ले, खाने का सोडा आ गया, कपड़े धोने का सोडा आ गया, कपड़े धोने का सॉरी का सोडा, अगर उसकी बात करके चलते हैं N A two C O three, N A two, N A two Nattu, N A two Nattu, Nattu क्या करता है जी, नट्टू कपड़े धोता है, एन ए टू नट्टू, नट्टू कपड़े धोता है, तो Nattu N A two Nattu, N A two C O three जो है वो कपड़े धोने के बारे में आपको याद आ जाएगा, कवर करना होगा। इसके अलावा अगर अपने लेके चलें caustic soda, caustic soda, caustic soda की अगर अपने फॉर्मुलेशन की बात करके चलें N A O H, N A O H, N A O H, ये किसका आ जाएगा, कास्टिक सोडा। ये भी किसका उदाहरण हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका, इसी का ही। इसके अलावा पोटाश, पोटाश का बहुत बार क्वेश्चन ही आया था सीधा के ओ एच, यानी कि ये आपके क्या है, क्षारीय को कंसिडर करते हैं स्टूडेंट्स। समझ आ गई ये वाली चीज। अब आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि ये तो मैंने आपको जनरली आपको किसके बारे में बता दिया, क्षार के बारे में बता दिया। अब अपने से क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा प्रबल क्षारों का एग्जाम्पल दो। तो आपको यहाँ पे मैं लिख रहा हूं प्रबल क्षार। प्रबल क्षार कौन सा हो जाएगा, एन ए ओ एच। ये सबसे जो डायरेक्ट ओ एच आयन देगा, मैंने क्या बोला, खास बात क्या रहती है, ये ओ एच आयन देते हैं, ये क्षार होंगे। एच प्लस आयन देंगे, ये कौन हो गया आपके, अम्ल होंगे। एन ए ओ एच हो गया आपका, के ओ एच हो गया, इसके अलावा बी ए ओ एच, ये हैं स्टूडेंट स्ट्रॉन्ग वाले क्योंकि ये डायरेक्ट ओपन होंगे। अब जिनके नीचे कुछ ना कुछ लिखा आ जाएगा, जैसे अपने देखें दुर्बल क्षारों की बात करें, ए एल ओ एच का थ्राइस, सी ए ओ एच का ट्वाइस। Then इसके अलावा अगर अपने ले लेते हैं N H four O H, ये सारे के सारे, ये तीनों जो मैंने लिखे हैं यहाँ पे, ये किसका उदाहरण हो जाएंगे स्टूडेंट्स आपका, ध्यान रखना है आपको दुर्बल का। किसका हो जाएंगे एग्जाम्पल? दुर्बल। और ये किसका एग्जाम्पल थे आपके, जो ये वाले प्रबल। क्वेश्चन में सीक्वेंस पूछा जाता है वी आई पी। अब आपको यहाँ तक कोई भी दिक्कत आपको कंसिडर होने वाली नहीं है। अब एक जो छोटा सा पॉइंट आपको और ध्यान में रखना है ताकि आपके माइंड में ये वाला कॉन्सेप्ट है वो पूरा प्रॉपर कवर हो जाए। तीन बातें मैं यहाँ से आपको बताने वाला हूँ। लवण, लवण क्या होते हैं स्टूडेंट्स? अगर अपने से ध्यान रखना है कि जो अम्ल है ना, अम्ल और जो ये क्षार होते हैं ये मिलकर ना लवण बनाते हैं। क्या बनाते हैं? लवण बनाते हैं। और क्या बना सकते हैं ये? ये बनाते हैं जल। आप देखो H plus है, OH आपको पता है माइनस है, ये क्या है? अम्ल है, और ये क्या है आपका? क्षार है। और आप देखो कहीं ना कहीं फॉर्मूला क्या बन सकता है, H2O, ये क्या बन गया आपका? जल। तो ये या तो जल बनाएंगे स्टूडेंट्स या क्या बनाते हैं स्टूडेंट्स, लवण बनाते हैं स्टूडेंट्स। समझ आइए वाली चीज आपको। और आपको ध्यान रखना है इस प्रक्रिया को, क्योंकि अब जब ये मिल गए, मैंने आपको कोई एग्जाम्पल बताए हैं कई, जैसे अपने मान लो NaCl लेके चलते हैं, Na के ऊपर प्लस और Cl के ऊपर माइनस, जब ये मिल गए NaCl बन गया, अब ये क्या हो गया? स्थायी हो गए। इसी को स्थायी को क्या बोला जाता है? उदासीन। और इस प्रक्रिया को क्या बोला जाएगा? उदासीनीकरण। क्या बोला जाएगा? उदासीनीकरण। क्वेश्चन आ जाएगा, अम्ल और क्षार को जब मिलाते हैं तो इस प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाएगा? तो आपके माइंड में आ जाना चाहिए उदासीनीकरण। और लवण की बात आती है तो स्टूडेंट्स अपने पास जो लवण है उसका GENERAL सा एग्जांपल अपने माइंड में क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, मैंने जैसे NaCl नमक एक प्रकार का अपने लिए क्या हो जाएगा लवण, या आपको उस तरीके से लेके चलना है। अब दो बातें और आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि अम्ल के एक अणु में प्रतिस्थापन योग्य H plus आयनों की संख्या, क्या अम्ल एक अम्ल जितने H plus आयनों को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वीआईपी क्वेश्चन है ये वाला, जितने H plus आयनों को प्रतिस्थापित करता है वह उसकी या उस अम्ल की, क्वेश्चन आएगा क्या कहलाती है, अम्लता या क्षारकता? तो आपको ध्यान रखना है वह उस अम्ल की क्षारकता कहलाती है। Very important point. दूसरा पॉइंट क्या रखना, अगर कोई क्षार है वो जितने OH आयनों को प्रतिस्थापित करता है यह उसकी क्या कहलाएगी स्टूडेंट्स, अम्लता। क्या कहलाएगी? अम्लता कहलाती है।
स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूँ, अम्ल क्षार से रिलेटेड मैंने तो इतने कंपटीशन फेस किए हैं, लगभग यहाँ से आपका क्वेश्चन है ना वो स्टूडेंट्स हिट हो जाएगा। आपको इसके बाद आपको दिक्कत नहीं आएगी कि आप इसको स्ट्राइक आउट ना कर सको और आपको कहीं पे भी दिक्कत आए। तो ये जो चीज़ें हैं क्वेश्चन जनरली यहीं से आपका कंसिडर हो जाएगा। स्टूडेंट मैंने क्या बोला, इसका अगला वीडियो है उसके अंदर मैंने पीएच के बारे में बताना है, पीएच स्केल क्या रहता है, उस वीडियो को देखना ना भूलें। और स्टूडेंट इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर। और मैंने कहा regular you, if you are regular viewer of you our channel, आप देखोगे कि आपको आने वाले दिनों के अंदर बहुत क्या बहुत कुछ इसके अंदर मिलने वाला है। Thank you student for watching this video. Thank you students.